Hello my dear friends, Anoop study zone में आपका स्वागत है। उत्तर प्रदेश लेखपाल का हम लोग अपना PRACTICE SET देख रहे हैं। तो उत्तर प्रदेश लेखपाल में हमने 20 PRACTICE SET देख लिया है। आज हम लोग देखेंगे PRACTICE SET नंबर 21। अभी तक आप लोगों ने अगर पिछले प्रैक्टिस सेट्स को नहीं देखा है तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप जाकर के वहाँ से देख सकते हैं। इस PRACTICE SET में हम लोग सामान्य जानकारी से रिलेटेड जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, चाहे वो आपका हिस्ट्री हो, जियोग्राफी हो, साइंस हो, कंप्यूटर है, सभी से प्रश्न यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, चलिए तो GS/GK के इस PRACTICE SET को हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वस्तु की मांग लोचदार है। ठीक है, तो देखिए वस्तुएं जो होती हैं दो प्रकार की हम मानते हैं, एक होती हैं लोचदार, एक होती हैं बेलोचदार। ठीक है, अब इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब जान लीजिए। लोचदार वो चीज़ें होती हैं जो हमारे डेली लाइफ के लिए आवश्यक नहीं होती हैं। बेलोचदार वो वस्तुएं होती हैं जो सामान्यतः हमारे लिए क्या होती हैं, ये आवश्यक वस्तुएं होती हैं। ठीक है, तो इन चारों ऑप्शंस में से आपको देख के लग रहा है औषधि, चावल, दिया सलाई का डिबिया, ये तीनों तो आपको डेली की आवश्यकता है, आपको डेली ही चाहिए। लेकिन आपका जो विद्युत है, ठीक है, ये आपके लिए कम आवश्यक है। अगर ये तीनों ना हो तो आपकी ज़िंदगी शायद ना चल सके, लेकिन विद्युत के बिना आपकी ज़िंदगी चल सकती है। हमारे पूर्वज जो थे वो तो बिना विद्युत के ही थे। ठीक है, अगर आप औषधि सोच रहे हैं तो औषधि उस टाइम पे अवेलेबल थे, आज आपके पास दवा मेडिसिन के रूप में उपलब्ध है, उस टाइम पे जड़ी बूटियाँ हुआ करती थी। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न आपका है, घटिया वस्तु के लिए मांग गिरती है जब जब आय बढ़ जाती है। ठीक है, घटिया वस्तु के लिए जब उसकी मांग कब गिरती है, जब उसकी आय बढ़ जाती है। तो इससे क्या होता है कि ऐसी वस्तुओं की मांग के आय बढ़ने पर भी नहीं बढ़ती, उपभोक्ता जो होता है बढ़िया प्रतिस्थापन को जो अधिक प्राथमिकता देने लगता है, क्योंकि अब उसके लिए इसे खरीदना संभव होता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न होता है, इसके अंतर्गत बिक्री लागत नहीं है। किसके अंतर्गत आपका बिक्री लागत नहीं आएगा? अल्पाधिकार के अंदर, द्रव्य द्रय ये दयाधिकार के अंदर, पूर्ण प्रतियोगिता के अंदर, या फिर एकाधिकारी प्रतियोगिता के अंदर। तो देखिए जो आपका पूर्ण प्रतियोगिता होता है, पूर्ण प्रतियोगिता बाजार के उस रूप को कहते हैं जहां किसी वस्तु के क्रेता और जो विक्रेता होते हैं उसकी बड़ी संख्या में होते हैं। जैसे कोई भी समरूप वस्तु को बेचा जाता है तथा किसी एक फर्म की वस्तु को कीमत पर नियंत्रण किया जाता है। ठीक है, किसी भी फर्म द्वारा अगर कीमत को थोड़ा सा भी परिवर्तन क्रेताओं के बाजार में दूसरी फर्मों की ओर खिसका देता है। ठीक है, यानी अगर किसी एक चीज़ की अगर उसकी प्राइस अधिक हो रही है तो उसके अल्टरनेट की ऑटोमेटिक क्या होती है, मांग बढ़ जाती है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न दिया हुआ है, जब श्रम पूर्ति वक्र पीछे झुकता है तो क्या होता है? तो देखिए जब भी श्रम पूर्ति वक्र पीछे झुकता है, आय आपका क्या होता है, निम्न स्तरीय वस्तु हो जाती है। ठीक है, आय क्या होता है, अगर आप ग्राफ के जरिए देखें तो ग्राफ मान लीजिए आपका ये बना हुआ है, ये आपका कुछ इस वक्र में हो जाएगा, इधर आपका हो जाएगा कार्य के घंटे और इस साइड आपका क्या हो जाएगा, मजदूरी।
ठीक है, चलिए, तो ये क्या दिखाता है, ये दिखाता है कि मजदूरी के एक स्तर के बाद व्यक्ति आपका आराम को प्राथमिकता आय के स्थान पर देने लगता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किस बाजार संरचना में ब, जो आपका है बदलदार मांग वक्र होता है। ठीक है, तो इसमें किसमें होता है आपका अल्पाधिकार में। अल्पाधिकार में आपका क्या होता है, अल्पाधिकार का जो बारा बाजार का संरचना है वह आपका बदलादार मांग वक्र होता है। देखिए अगर आप ग्राफ पे देखना चाहें तो ये कुछ इस प्रकार का होता है। ठीक है, यहाँ पे ये ऐसे होता है। ठीक है, ये वक्र टाइप का होता है। यहाँ पे क्या होता है, बदलादार मांग होता है, ये आपका मात्रा होता है और इस साइड आपका क्या होता है, कीमत होता है। ठीक है, एक्स वाई अगर इसे मान लीजिए तो ये इस प्रकार का ग्राफ आपको देखने को मिलता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न आपको दिया हुआ है, एकाधिकारी किसके आधार पर मूल्य विभेदन का आश्रय लेता है। ठीक है, तो जो एकाधिकारी होता है वह मांग लोच के आधार पर मूल्य विभेदन का आश्रय लेता है। ठीक, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न दिया हुआ है, एकाधिकारी प्रतियोगिता से किसका उत्पादन होता है। तो जब एकाधिकारी प्रतियोगिता होती है तो उसे निकटवर्ती स्थानापन्न का उपयोग होता है। ठीक है, जो आपका निकटवर्ती स्थानापन्न होता है उसका उत्पादन होता है। इसमें क्या होता है कि प्रत्येक जो विक्रेता की वस्तु एक दूसरे से किसी न किसी रूप से अलग ही होती हैं। अगर आप मार्केट में कुछ भी बेच रहे हो तो लगभग लगभग किसी न किसी विक्रेता से आपकी अलग होती ही है। ठीक है, तो वस्तु विभेद में जो सामान्यतः ट्रेडमार्क होता है या फिर आपका ब्रांड का नाम होता है वो आदि प्राप्त किया जाता है। उदाहरण के लिए अगर आप देखें टूथपेस्ट जैसे आपका कोलगेट हो गया, क्लोजअप हो गया, पेप्सोडाइन हो गया, तो ये अलग अलग प्रकार के उत्पादन करती हैं। जो निकटवर्ती आपका स्थानापन्न होता है वह आपका उत्पादन होता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न आपका दिया हुआ है, एकाधिकार बाजार संरचना में विक्रेताओं की संख्या कितनी होती है। तो जो एकाधिकार बाजार होता है उसमें विक्रेताओं की संख्या केवल एक होती है, इसमें आपके क्रेताओं की संख्या भी कितनी होती है, एक ही होती है। ठीक है, तो जब एकाधिकार बाजार की उस स्थिति को स्पष्ट करता है जिसमें आपका विशिष्ट वस्तु की जो पूर्ति होती है किसी एक उत्पादक या जो फर्म का नियंत्रण करता है उसके लिए होता है। एकाधिकारी अपनी वस्तु का अकेला उत्पादक होता है, उसके अलावा उसका कोई उत्पादक नहीं होता है और उद्योग में जो भी फर्म अलग-अलग अस्तित्व नहीं होता है, उत्पाद की मांग लोच आपके शून्य होती है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न आपका दिया हुआ है, लाभ के गतिशील सिद्धांत का प्रस्तावक कौन था। तो जो लाभ के गतिशील सिद्धांत आपका कौन, किसने दिया था, क्लार्क ने दिया था। ठीक है, लाभ का गतिशील सिद्धांत ये क्लार्क जो थे अमेरिकी अर्थशास्त्री थे। ये कहाँ के थे, अमेरिका के थे।
ये अमेरिका के एक इकोनॉमिक्स थे क्लार्क, इनके नाम से जुड़ा हुआ था। क्लार्क के अनुसार लाभ की स्थिति केवल एक गतिशील अवस्था में ही पैदा हो सकती है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है आपका, घटिया माल से संबंध में मांग की आय सापेक्षता लोच किसी कितनी होती है? ठीक है, तो यह हमेशा ऋणात्मक होती है। मांग की आय जो सापेक्षता उस अवस्था में होती है जब उपभोक्ता की आय में वृद्धि होने लगे और उस वस्तु की मांग कमी होती है, तथा उपभोक्ता की आय कमी होने से उस वस्तु की मांग में क्या हो जाती है, वृद्धि हो जाती है। तो मांग की ऋणात्मक आय सापेक्षता आपका क्या होता है, निम्न कोटि की होती है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। तो जो अगला प्रश्न है हमारा, पूर्ण प्रतिस्पर्धा के अंतर्गत किस फर्म का संतुलन कब निर्धारित होता है? तो जब पूर्ण प्रतिस्पर्धा होती है उसके अंतर्गत आपका सीमांत जो आय होता है, ठीक है, सीमांत आय आपका सीमांत लागत के जब बराबर होता है तो उस समय क्या होता है, संतुलन, जब आपका संतुलन होता है वह आपका निर्धारण होता है। ठीक है, इसको आप कहते हैं P बराबर A R is equal to M R. चलिए अगला प्रश्न देखिए। अब यहाँ पे आप देख लेंगे तो P क्या है, आपका औसत आय है, सीमांत आय आपका ए आर है और आपका सीमांत लागत क्या है, एम आर है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है आपका, अनुप्रस्थ मांग कार्य तक जो है संबंध को किस संबंध को व्यक्त करता है? तो ये आपका संबंधित वस्तुओं की मांग और कीमतों के बीच का जो आपका एक संबंध होता है उसको व्यक्त करता है। यदि आपके पास ए और बी वस्तुएँ हों तब जो आपका अनुप्रस्थ मांग होता है संबंधित जो वस्तु बी की कीमत में परिवर्तन के कारण वस्तु ए की मांग होने वाली परिवर्तन को संबोधित करता है। यानी जो अनुप्रस्थ मांग होता है ये, ये आप एक तरीके से समझ लीजिए, अगर आपके पास दो सामान है और दोनों का लगभग कार्य एक है, बस थोड़ी सी क्वालिटी अलग है, तो जैसे ही आप देखेंगे एक की कीमत बढ़ेगी उसका क्या हो जाएगा, उसका आपका जो आ, खरीद होगा, उसका व्यापार होगा वो कम हो जाएगा और दूसरे वाले का बढ़ जाता है। तो ये क्या कहलाता है, आपका अनुप्रस्थ मांग कहलाता है। ठीक है, यानी एक को अगर महंगा कर दिया जाए तो दूसरे की डिमांड ऑटोमेटिक बढ़ जाती है। ठीक, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न दिया है, मांग का नियम किस आधारित पर होता है? तो जो मांग का नियम होता है यह उपभोक्ता की प्राथमिकता पर होता है। किस पर होता है? उपभोक्ता की प्राथमिकता पर होता है। देखिए, मांग मूल्य और वस्तु की मात्रा का वह संबंध व्यक्त करता है जो उस भाव पर समय की निश्चित इकाई की क्रय की जाए। ठीक है, मांग का नियम के अनुसार यदि आप देखेंगे तो जैसे कुछ वस्तु की मांग उसके मूल्य के घटने के साथ साथ बढ़ती जाएगी और वस्तु के मूल्य में वृद्धि के साथ उसकी मांग क्या होती है, घटती जाएगी। और ये आपका मैक्सिमम 90% के साथ होता है। ठीक है, कि जैसे जैसे उसका रेट डाउन होता है उसकी मांग क्या होती है, बढ़ जाती है।
अगला प्रश्न देखिए, सीमांत लागत किसके बराबर होती है? तो जो सीमांत लागत होती है, सीमांत लागत के बारे में हम आपको बताए हैं, जो सीमांत लागत होती है मात्रा में परिवर्तन द्वारा विभाजित कुल लागत आय में जो परिवर्तन होता है इसी को क्या कहते हैं, आपका सीमांत लागत कहते हैं। ठीक है, सीमांत लागत को आप अगर इंग्लिश में जानना चाहें तो इसे आपका मार्जिनल कॉस्ट कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं, मार्जिनल कॉस्ट कहते हैं। इसे प्राप्त करने हेतु मात्रा में परिवर्तन को लागत में परिवर्तन से विभाजित किया जाता है और इसे क्या करते हैं, सीमांत लागत से किसी फर्म के संतुलन को स्थिति को ज्ञात कर लेते हैं। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। तो आपका जो अगला प्रश्न है, उत्पादन फलन किसके बीच संबंध है? तो जो उत्पादन फलन होता है यह आपका उत्पादन और उत्पादन के कारक के बीच का फलक होता है। ठीक है, अर्थशास्त्र में आप अगर देखेंगे तो उत्पादन जो होता है फलक का संबंध उत्पादन प्रक्रिया के भौतिक निर्गतों और जो भौतिक आगतों या उत्पादन के कारकों से है। उत्पादन फलन का प्रमुख उद्देश्य उत्पादन प्रक्रिया में जो आगत कारकों का कुशलतापूर्वक विभाजन करना और इन कारकों का आय का वितरण करना होता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न आपका दिया हुआ है, उपभोक्ता को अधिकतम संतुष्टि उस बिंदु पर मिलती है जहां क्या होना चाहिए, सीमांत उपयोगिता बराबर कीमत हो या फिर सीमांत उपयोगिता ज़्यादा हो कीमत से। ठीक है, ये बीच में साइन है, सीमांत उपयोगिता कम हो या फिर सीमांत लागत जो है कीमत के बराबर हो। तो देखिए जब भी आपका उपभोक्ता को अधिकतम संतुष्टि होगी जब सीमांत उपयोगिता कीमत दोनों क्या हो, बराबर होने चाहिए। ठीक है, जो आपका हासमान सीमांत उपयोगिता नियम का अनुसार दिया गया है उसके अनुसार जब किसी वस्तु की इकाई की अधिक से अधिक उपभोग किया जाता है तो उस वस्तु की क्या होती है, क्रमिक उपयोग, जो क्रमिक उपयोगिता कम हो जाती है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न आपका दिया हुआ उत्पादन फलन किसके बीच संबंध आपका दिखाता है? तो जो उत्पादन फलन होता है आपका उत्पादन और उत्पादन का जो कारक होता है उसके बीच ये आपका संबंध दर्शाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न आपका दिया हुआ उत्पादन का कोई भी कारक आर्थिक लगान या फिर अर्जित कर सकता है जब इसकी आपूर्ति किस प्रकार हो। तो जब भी इसकी आपूर्ति पूर्ण बेलोच होगी, ठीक है, अर्थशास्त्र में लगान से तात्पर्य राजस्व से है, जो भूमि या अन्य प्राकृतिक संसाधन है जो निश्चित पूर्ति करने के बदले में प्राप्त की जाती है। तो इसके अनुसार जो अर्थशास्त्र होते हैं, अर्थशास्त्री होते हैं, उनके अनुसार पूर्ति क्या होती है, पूर्णतः आपकी अप्रत्यास्थ हो जाती है और पूर्ति के पूर्णतः अप्रत्यास्थ होने के कारण पूर्ति की मांग आय पर निर्भर नहीं रहती, क्योंकि जो संसाधन होता है स्वयं आय पर उत्पन्न होने लगता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न आपका दिया है, बाजार में संतुलन कीमत का निर्धारण निर्धारण जो होता है किससे किया जाता है? तो ये आपका सीमांत लागत और सीमांत राजस्व के बीच का जो समानता होता है यह उसके द्वारा किया जाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए।
अगला प्रश्न है, जब वस्तु एक्स वस्तु की एवजी कीमत कम होती है तो एक्स की मांग क्या होती है? जब भी एवजी आपकी कीमत कम हो जाती है तो एक्स की मांग हमेशा हमेशा क्या होगी? कम ही होगी। देखिए क्या होता है, तिर्यक कीमत प्रभाव। अगर आप पढ़े होंगे तो क्रॉस प्राइस इफेक्ट जो होता है, इसका तात्पर्य होता है कि स्थानापन्न जो वस्तु की कीमत में परिवर्तन के कारण दी गई वस्तु की मांग पर पड़ने वाले प्रभाव को यह बताता है। ठीक है, तो आपका जब भी एक्स वस्तु की एवेज की कीमत कम होगी तब क्या होगा, आपके एक्स की मांग हमेशा हमेशा कम होगी। ठीक है, चलिए तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको क्लास अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। ये हिस्ट्री के प्रश्न आपको जल्दी देखने को नहीं मिलेंगे, ये आपके लेखपाल के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि लेखपाल आपका ग्रामीण क्षेत्र से जुड़ा हुआ है, इसका ग्रामीण वर्क है, तो इस प्रकार के क्वेश्चंस आपके लेखपाल में ज़्यादा पूछे जाते हैं। ठीक है, तो इसीलिए ऐसे क्वेश्चंस आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।